Welcome friends, सुस्वागतम दोस्तों। प्रेगनेंसी कंसीव करना, प्रेगनेंसी होना किसी भी कपल के लिए एक सुखद अनुभव है। यह भगवान का एक ऐसा आशीर्वाद है जो मनुष्य के कंट्रोल में नहीं है। प्रेगनेंसी होने के तुरंत बाद ही यह ख्याल आता है कि एक बार डॉक्टर से मिलकर सभी प्रकार की जांचें करवा ली जाए, जिससे कि मां तथा बच्चे की सही स्थिति पता चल सके, जो कि बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। लेकिन समस्या यह आती है कि कौन कौन से प्रकार की जांचें करवाई जानी चाहिए। वैसे तो जब गायनोकोलॉजिस्ट डॉक्टर, जो लेडीज़ के डॉक्टर हैं, उनसे आप मिलते हैं तो सभी प्रकार की जांचें लिख देते हैं, फिर भी दिमाग में डाउट रहता है क्या कोई जांच पीछे तो नहीं रह गई या डॉक्टर ने एक्स्ट्रा कोई जांच तो नहीं लिख दी है। तो आपके इसी डाउट को क्लियर करने के लिए आज का ये वीडियो बना रहा हूं, जिसमें हम जानेंगे प्रेगनेंसी होने पर कौन कौन सी जांचें करवाई जाती है, कब कब डॉक्टर को चेक करवाना चाहिए, साथ ही पहले महीने से लगाकर 9वें महीने तक कितनी बार सोनोग्राफी, यूएसजी जो अल्ट्रासाउंड है वह करवाया जाता है और कब कब करवाया जाता है। ये सभी बातें और इसके अलावा कई महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में आपको बताऊंगा, इसलिए वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दाधीच, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज पे कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। प्रेगनेंसी कंसीव होने के बाद कई अलग अलग तरह की जांचें करवाई जाती है, लेकिन प्रेगनेंसी को श्योर करने के लिए सबसे पहले एक जांच की जाती है जिसे हम यूपीटी कहते हैं। यह एक पेशाब की जांच है जिसको करने से यह श्योर हो जाता है प्रेगनेंसी हुई है या नहीं हुई है। यह यूपीटी की जांच क्या है, किस तरह से इसको किया जाता है, घर पे प्रेगनेंसी की टेस्ट किस प्रकार से करते हैं, किस प्रकार से रिजल्ट का पता चलता है, अगर इसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो मुझे आप ज़रूर से कमेंट करें। अगर ज़्यादा आपके कमेंट मिलेंगे तो इसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। प्रेगनेंसी कंसीव होने के बाद में डॉक्टर द्वारा जो जांचें करवाई जाती है उन्हें हम एंटीनेटल इन्वेस्टिगेशन कहते हैं, जिसमें मुख्य रूप से ब्लड तथा यूरिन की जांच होती है और इसके अलावा जनरल चेकअप भी किया जाता है। अगर जनरल चेकअप की बात करें तो जब भी प्रेगनेंसी होगी महिला सबसे पहले डॉक्टर के पास जाएगी तो सबसे पहले महिला का वजन देखा जाता है, महिला का वेट कितना है। इसके अलावा महिला का ब्लड प्रेशर चेक किया जाता है, क्या उसको किसी प्रकार की डिजीज़ हिस्ट्री तो नहीं है, ब्लड प्रेशर की शिकायत तो नहीं है, ब्लड प्रेशर लो रह रहा है, हाई रह रहा है, यह सभी उसमें लिखा जाता है। इसके अलावा जब थोड़ा टाइम निकल जाता है तो महिला में देखा जाता है कहीं हाथ पाँव में उसको सूजन तो नहीं आ रही है, एडिमा तो नहीं हो रहा है। साथ ही ओवेरी की साइज को भी चेकअप किया जाता है। और जब 3 से 4 महीने निकल जाते हैं तो बच्चे का पोजीशन देखी जाती है, साथ ही बच्चे की जो हार्ट साउंड है वह भी देखा जाता है। यह 3 से 4 अलग अलग प्रकार के जो चेकअप है ये रूटीन में किए जाते हैं। पहले महीने से लगाकर 7वें महीने में प्रत्येक महीने यह जांचें करवाना आवश्यक हो जाता है और 7वें महीने से 9वें महीने तक आपको 15 दिन में यह जांचें करवानी चाहिए, जिससे कि एक्चुअल स्थिति आपको पता चल सके।
यह तो रूटीन चेकअप की बात रही। अब अगर बात करें किन किन प्रकार की जांचें करवाई जाती है, तो ब्लड तथा यूरिन का इन्वेस्टिगेशन करवाया जाता है। ब्लड इन्वेस्टिगेशन में हीमोग्लोबिन आपके शरीर में कितना है, मतलब जिसे हम सामान्य भाषा में खून कहते हैं, खून की मात्रा शरीर में कितनी, यह जांचा जाता है। ब्लड ग्रुप कौन सा महिला का है, RH factor महिला में कौन सा है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है और फर्स्ट प्रेगनेंसी में तो करवा ही जाता है। अगर महिला तथा बच्चे का RH factor अलग होता है तो मिसकैरेज होने के चांसेस रहते हैं, तो RH factor जरूर से करवाया जाता है। इसके अलावा महिला में ब्लड शुगर भी करवाया जाता है, मतलब महिला डायबिटिक है या नहीं है, जिसमें फास्टिंग ब्लड शुगर भी होता है और खाना खाने के बाद भी करवाते हैं। और साथ ही VDRL जो कि एंटीबॉडीज की जांच है यह करवाई जाती है, HIV की जांच करवाई जाती है और ब्लड में थायराइड की जांच भी करवाई जाती है जो TSH, T3 तथा T4 जांच होती है। यह कुछ जांचें ब्लड की जो प्रमुखतया करवाई ही जाती है। और इसके अलावा भी हो सकता है डॉक्टर एडिशनल रूप में विटामिन्स तथा मिनरल्स की कोई जांच करवा ले जिससे कि एक्चुअल स्थिति महिला की पता चल सके। और यूरिन जांच में यूरिन कंप्लीट एक जांच करवाई जाती है कि यूरिन में किसी प्रकार का इन्फेक्शन तो नहीं है, ओवेरियन इन्फेक्शन तो नहीं है। साथ ही प्रत्येक महीने यूरिन एल्बुमिन की जांच करवाई जाती है जिससे कि एक्चुअल स्थिति यूरिन की पता चल सके। तो यह ब्लड तथा यूरिन की कुछ जांचें हैं जो प्रेगनेंसी होने पर एक बार करवाना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है, जिसे हम एंटीनेटल इन्वेस्टिगेशन कहते हैं। अब यहाँ बात आती है कि सोनोग्राफी कितनी बार करवानी चाहिए जो कि डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है, उसके बारे में बहुत ही ज़्यादा डाउट होता है, क्या डॉक्टर ज़्यादा सोनोग्राफी तो नहीं करवाते हैं, सोनोग्राफी करवाने से बच्चे को नुकसान तो नहीं हो जाएगा। तो पहले महीने से लगाकर 9वें महीने तक में कम से कम 3 बार सोनोग्राफी करना आवश्यक हो जाता है, जिसमें पहली सोनोग्राफी तीसरे महीने में, दूसरी पाँचवें महीने में तथा तीसरी सोनोग्राफी 9वें महीने में होती है। इससे बच्चे की एक्चुअल पोजीशन का पता चलता है। साथ ही हाल ही के दिनों में रंगीन सोनोग्राफी भी बीच बीच में करवाते हैं, जिसे हम कलर डॉपलर कहते हैं, जिससे कि यह पता लगाया जा सके कि बच्चे की शारीरिक बनावट में किसी प्रकार का डिफेक्ट तो नहीं है, कोई विकृति तो नहीं हो गई है। इस तरह से 3 से 4 अलग अलग सोनोग्राफी करवाई जाती, जिसमें 3 तो करवाना कंपलसरी ही है। और एक बात विशेष तौर से ध्यान रखें, यदि आपने प्रेगनेंसी कंसीव की है तो डॉक्टर से मिलना बहुत ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि डॉक्टर से मिलने के बाद ही आपको पता चलेगा कि आपकी प्रेगनेंसी की क्या स्थिति है, आपको किस टेबलेट की आवश्यकता है, आपको किस जांच की आवश्यकता है, जिससे कि आपका बच्चा हेल्दी रह सके और आप भी हेल्दी डिलीवरी करवा सकें। वैसे अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो आप तो ज़रूर से इसके लिए जागरूक है, लेकिन फिर भी यदि आपके नॉन भी कोई है जिसको प्रेगनेंसी हुई है, डॉक्टर के पास नहीं जा रहे, तो आप उनको मोटिवेट करें, उनको एडवाइस दें कि डॉक्टर के पास जाकर एक बार चेकअप जरूर से करवाएं, साथ ही जो मेडिसिन देते हैं वो ज़रूर से लें। तो आज के इस वीडियो में हमने जाना कि प्रेगनेंसी होने पर कौन कौन सी जांचें डॉक्टर द्वारा करवाई जाती है और सोनोग्राफी कब कब करवाई जाती है और कितनी सोनोग्राफी करवाई जाती है। यह वीडियो आपको कैसा लगा, क्या ये आपके लिए फ़ायदेमंद रहा, कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर से बताएं। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक नई दवा के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।